डिजिटल कक्ष में एक बार पुनः एमए उत्तरार्ध इतिहास के विद्यार्थियों का स्वागत है। आ, पिछले व्याख्यान में सप्तम प्रश्न पत्र के अंतर्गत हमने पर्यटन की अवधारणा की चर्चा आपके डिजिटल कक्ष में की थी। आज पर्यटन के विभिन्न प्रकारों की चर्चा आ, हम करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि इस कोविड नाइन्टीन के दौर में सबसे अधिक पर्यटन उद्योग ही प्रभावित हुआ है। विगत व्याख्यान में हमने ये उल्लेख किया था कि पर्यटन उद्योग सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक बड़ा हिस्सा हमें उपलब्ध कराता था और हमारी अर्थव्यवस्था का एक बड़ा स्रोत था। तो ज़्यादातर देश आज पर्यटन उद्योग के गिरने की सूचनाएँ दे रहे हैं और कोविड नाइन्टीन के दौर में जैसा आपको पता है कि घर पर ही रहने की बात की जा रही है तो पर्यटन का जो उद्योग प्रभावित हुआ है, उससे पर्यटन के विभिन्न प्रकारों का भी दायरा सिमटता जा रहा है। पर्यटक कभी अपने देश में घूमता है, कभी विदेश में, कभी अकेले घूमता है, कभी समूह में। पर्यटन की प्रेरणा भी भिन्न भिन्न होती है और कारण भी विभिन्न प्रकार के होते हैं। इससे पर्यटन के प्रकारों में विविधता होना स्वाभाविक है। इसमें भौगोलिक स्थिति, पर्यटन का उद्देश्य, पर्यटन साधन तथा समुदायों के दृष्टिकोण से पर्यटन के संबंध में अध्ययन करने पर हमें विभिन्न प्रकार के पर्यटकों का ज्ञान प्राप्त होता है। अतः पर्यटन को विभिन्न दृष्टियों से विभक्त किया जा सकता है, जिसमें सबसे पहले हम स्थान की दृष्टि से पर्यटन के प्रकारों की चर्चा करेंगे, जिसमें घरेलू तथा विदेशी पर्यटन यानी डोमेस्टिक एंड फॉरेन टूरिज़्म की बात आती है। विदेश में यात्रा करने की अपेक्षा अपने आस पड़ोस तथा देश में यात्रा करने वालों की संख्या स्वाभाविक रूप से बहुत अधिक होती है। इसका कारण है कि अपने देश में यात्रा करना अनेक दृष्टियों से सरल, सस्ता होता है। इसमें ना भाषा की समस्या होती है, न मुद्रा की, न रहन सहन की, न विविधता की, न बहुत कुछ संचार साधनों की भी नहीं, न परंपराओं की और ना ही वीज़ा आदि पारपत्र जिसको हम कहते हैं कि कठिनाइयों से हमें सामना करना पड़ता है। तो एक पर्यटक सुगमता से घरेलू पर्यटन कर सकता है।
यहाँ वह सब कुछ समझ जाता है या व्यवस्था कर लेता है। यदि कठिनाई आती है तो समाधान का माध्यम भी स्वतः मिल जाता है। ऐसा पर्यटन अपने ही देश में विभिन्न स्थानों पर किया जाता है। उसे घरेलू, अंतर्राज्यीय इंटर स्टेट और स्वदेशी इंडिजीनियस या आंतरिक इंटरनल टूरिज़्म भी कहते हैं। पर जब वह दूसरे देश में पर्यटन हेतु जाता है तो एक अलग राष्ट्रीय इकाई होती है तथा उसकी अपनी राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था होती है। उसे विदेशी फॉरेन या अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल पर्यटन कहते हैं। इसमें अनेक प्रकार की भाषा, विनिमय, मैत्री, आचार व्यवहार आदि की कठिनाइयाँ आती हैं। साथ ही प्रलेख पारपत्र, पासपोर्ट, वीज़ा और प्रवेश प्राप्त करने में भी कठिनाई होती है। इस दौर में तो एक मेडिकल जाँच, यानी चिकित्सकीय जाँच का जो है उसका भी सामना करना पड़ता है। यद्यप अब विदेशी पर्यटन की कठिनाइयों को दूर करने के लिए बहुत से देशों ने पारपत्र का बंधन भी ढीला कर दिया है तथा कुछ ने मुद्रा संघ बनाकर मौद्रिक कठिनाइयों के हल का प्रयास किया है आ, के लिए हल करने का प्रयास किया है। जैसे उदाहरण के तौर पर यूरोप में एक शंगन वीज़ा बनता है जिसके माध्यम से आप तेईस देशों में घूम सकते हैं अलग अलग देश का वीज़ा लेने की आवश्यकता नहीं है। इसी तरीके से विभिन्न देशों की मुद्राओं के साथ साथ यूरो का प्रचलन कर दिया और इन सभी देशों में यूरो मुद्रा चल जाती है। इस दिशा में प्रगति यद्यप धीमी है, साथ ही सारे प्रयास शिक्षित तथा उन्नतशील देशों और लोगों के लिए ही सुविधा प्रदान कर सकते हैं। सामान्य व्यक्ति के लिए सरल तथा उपादेय नहीं हो सकते हैं। अब दूसरा एक प्रकार और स्थान की दृष्टि से समझा जा सकता है, क्षेत्रीय तथा अंतर क्षेत्रीय पर्यटन regional and inter regional tourism. विश्व पर्यटन संगठन वर्ल्ड टूरिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने पर्यटन प्रधान देशों को पर्यटन की दृष्टि से छह क्षेत्रों में बांटा है। अफ्रीका, अमेरिका, यूरोप, मध्य पूर्व, दक्षिणी एशिया, पूर्वी एशिया तथा पैसिफिक। यह बंटवारा भौगोलिक और प्राविधिक आधार पर किया गया है। इनमें कुछ पर्यटन एक ही क्षेत्र के विभिन्न भागों में होता है, जिसे क्षेत्रीय पर्यटन रीजनल टूरिज्म कहते हैं। किंतु जो पर्यटन एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में होता है उसे अंतर क्षेत्रीय पर्यटन इंटर रीजनल टूरिज्म कहते हैं। तो ये जो पर्यटन के प्रकार हैं स्थान की दृष्टि से हैं। संक्षेप में पुनः यदि नामोल्लेख करूँ तो पहले प्रकार में घरेलू तथा विदेशी पर्यटन के रूप में हम पर्यटन के प्रकार को समझ सकते हैं और दूसरा क्षेत्रीय तथा अंतर क्षेत्रीय पर्यटन का उल्लेख किया जा सकता है। अब संख्या की दृष्टि से भी पर्यटन को वर्गीकृत किया जा सकता है। तो संख्या की दृष्टि से भी पर्यटन दो प्रकार का हो सकता है, एक तो व्यक्तिगत तथा सामूहिक पर्यटन, इंडिविजुअल ग्रुप टूरिज्म। कभी पर्यटक अकेले पर्यटन पर निकलता है तो कभी समूह में। ये पर्यटन के दो प्रकार हुए, इनको क्रमशः स्वतंत्र इंडिपेंडेंट तथा संगठित इंक्लूसिव पर्यटन भी कहा जाता है। स्वतंत्र पर्यटन में अकेले पर्यटक रहता है या अधिक से अधिक अपने परिवार के साथ पर्यटन पर निकलता है। इसकी सारी तैयारी ठहराव, भोजन, स्थान निर्णय, परिवहन अकेले अपनी या परिवार की रुचि के अनुसार करता है। परंतु सामूहिक पर्यटन में ये सभी व्यवस्थाएँ सम्मिलित भावना पर निर्भर होती हैं। प्रायः संस्थाओं या एजेंसियों द्वारा पर्यटन आयोजित होते हैं। इसके अलावा एक सामुदायिक पर्यटन, मास टूरिज्म भी पर्यटन का प्रकार है। विकसित देशों में पैसा पर्याप्त होता है तथा छुट्टियों के दिन भी अधिक होते हैं। इनको आनंद से बिताना वहाँ के लोगों के जीवन का एक आवश्यक अंग बन गया है। अतः वहाँ के लोग एक साथ बड़ी संख्या में छुट्टियों के दिनों में पर्यटन पर निकल पड़ते हैं। इसे ही सामुदायिक पर्यटन कहा जाता है। America, Germany, France, Japan, Canada आदि देशों में विशेष रूप से इसका चलन है। भारतवासियों के पास आज इतना पैसा नहीं है कि वे विदेशों में सामूहिक पर्यटन पर इसे व्यय कर सकें। फिर भी थोड़े थोड़े ग्रुप में जाते रहते हैं। विभिन्न पर्यटन एजेंसियाँ इनको प्रोत्साहित करती रहती हैं। साथ ही सामूहिक परिवार प्रणाली तथा परंपरागत व्यवस्था पर व्यय होने वाला धन इसमें सबसे अधिक बाधक है। अतः ऐसे पर्यटन का आयोजन करना भारतीयों के लिए ना वर्तमान में और जब तक सामूहिक परिवार व्यवस्था न भविष्य में ही संभव अभी दिखाई पड़ रहा बहुत ज़्यादा। अब समय की दृष्टि से भी पर्यटन को वर्गीकृत किया जा सकता है। ध्यान दें, पहले हमने स्थान की दृष्टि से वर्गीकृत किया, फिर संख्या की दृष्टि से वर्गीकृत किया, प्रकार बताए, और अब समय की दृष्टि से भी देखना चाहिए कि लॉन्ग टर्म टूरिज्म, दीर्घकालीन पर्यटन समझा जा सकता है। इसमें पर्यटन अवधि कई सप्ताह या महीनों की होती है, क्योंकि पर्यटक कई स्थानों की यात्रा एक क्रम में करता है। इसमें वह प्रत्येक स्थान पर थोड़े थोड़े दिन रुकता हुआ आगे बढ़ता है। इसको ट्रिप या विजिट भी कह देते हैं। आ, इस प्रकार के लोग पर्यटन डायरी भी लिखते हैं। पर्यटक डायरी भी एक दीर्घकालीन पर्यटन की अपनी अनोखी विशेषता है। अल्पकालिक पर्यटन, शॉर्ट टर्म टूरिज्म दूसरा प्रकार है समय की दृष्टि से। इसमें पर्यटक एक सप्ताह या दस दिन के यात्रा पर निकलता है। यह देश के आर्थिक हित में होता है तथा उनके लिए उपयोगी होता है जिनके पास अधिक अवकाश मिलना तथा उसका उपयोग करना संभव नहीं होता है। तो ये आ, समय की दृष्टि से पर्यटन के प्रकार थे, दो प्रकार। अब व्यवस्था की दृष्टि से भी पर्यटन को विभाजित किया जा सकता है। तो व्यवस्था की दृष्टि से भी पर्यटन दो प्रकार का है। एक तो इंडिपेंडेंट टूरिज्म, स्वच्छंद पर्यटन। इसमें पर्यटक किसी एजेंसी या टूर ऑपरेटर का सहारा न लेकर अपनी निजी व्यवस्था के अनुसार पर्यटन करता है। सब व्यवस्था वह स्वयं करता है। और दूसरा समन्वित या पैकेज व्यवस्था, इंक्लूसिव या पैकेज टूरिज्म। इसमें सारी व्यवस्था टूर एजेंसी और ऑपरेटर पहले से ही आ, कर देते हैं। पर्यटक घर से निकलने के बाद उन्हीं की व्यवस्था में चलता जाता है। इसमें उसे आ, किसी भी प्रकार के आवास, भोजन और भ्रमण के साधन का इंतज़ाम नहीं करना होता है। अब अगला जो प्रकार द्रव्य की दृष्टि से किया जा सकता है, धन या द्रव्य की दृष्टि से, भाई पैसा की दृष्टि से भी पर्यटन को विभाजित किया जा सकता है, जिसमें पहला द्रव्य सक्रिय पर्यटन, रिसेप्टिव टूरिज्म रखा जा सकता है। इसमें आने वाले विदेशी पर्यटक अपनी मुद्रा यहाँ की मुद्रा में बदलाव कन्वर्ट कर व्यय करता है। इसमें आने वाले देश को विदेशी मुद्रा मिलती है। इससे आने वाले देश को विदेशी व्यापार की दृष्टि से लाभ होता है। और दूसरा प्रकार इसमें द्रव्य निष्क्रिय पर्यटन रखा जा सकता है, पैसिव टूरिज्म। इसमें पर्यटक दूसरे देशों में जाकर अपने देश की ही मुद्रा व्यय करता है। इसमें आने वाले देश का कोई लाभ, इस तरह का लाभ, मुद्रा संबंधी लाभ नहीं होता है। तो इसी के साथ साथ अगली जो व्यवस्था हो सकती है वो इच्छा की दृष्टि से टूरिज्म विशेष तौर से पर्यटक की इच्छाओं पर निर्भर करता है। तो अब पर्यटन का जो अगला प्रकार है वो इच्छा की दृष्टि से समझा जा सकता है, जिसे विभिन्न प्रकारों में इच्छा की दृष्टि से बांटा जा सकता है। और मुझे लगता है लगभग एक दर्जन के करीब पर्यटन के प्रकार इच्छा की दृष्टि से बताए जा सकते हैं, जिसमें सबसे पहले हम रखेंगे नंबर एक, सामाजिक पर्यटन, सोशल टूरिज्म।
जिन देशों में लोगों के पास सीमित साधन होते हैं, वहाँ राज्य की ओर से पर्यटन के लिए सहायता मिलती है। इसमें राज्य ही निर्णय करता है इन्हें कब, कहाँ और कितने दिनों के लिए जाना होगा। यह पूर्वी यूरोपीय देशों में अधिक प्रचलित है। भारतवर्ष में भी ऐसी योजना बनाई गई है कि प्रतिवर्ष यहाँ से कृषकों का दल बाहर से नई तकनीक सीखने के लिए राजकीय व्यय पर विदेश भेजा जाए। साथ ही इसका उद्देश्य है वहाँ के लोगों से संपर्क रखना। ऐसे कई दल यहाँ से विदेश भेजे जा चुके हैं। इसी योजना में रूस आदि देशों से भी भ्रमणार्थी भारत आते रहे हैं। ये यात्राएँ इसी कोटि में आती हैं। सामाजिक पर्यटन की परंपरा काफ़ी स्थापित हो चुकी है। देश के अंदर भी किसानों को एक राज्य से दूसरे राज्य में कृषि संबंधी नवाचारों को समझने के लिए पर्यटन कराया जाता है। अब दूसरा प्रकार इच्छा की दृष्टि से सांस्कृतिक पर्यटन का रखा जा सकता है, जिसमें कल्चरल टूरिज़्म जिसे हम कह सकते हैं। सांस्कृतिक सामग्रियाँ पर्यटकों का आकर्षण का आवश्यक केंद्र होती हैं। यूनान, मिस्र, भारत आदि पुरातन सभ्यता के केंद्रों पर पर्यटन वहाँ की सांस्कृतिक विरासत को ध्यान में रखकर किया जाता है। वहाँ बिखरी हुई पुरातात्विक सामग्रियाँ, पुरा स्थल, संग्रहालय, ऐतिहासिक स्मारक पर्यटकों का मूल आकर्षण होता है। वहाँ आकर्षण को और बढ़ाने के लिए उन देशों की सरकारें इनको अधिक आकर्षक ढंग से प्रस्तुत कर रही हैं। साथ ही मूल प्रदर्शनियों का आयोजन इसी उद्देश्य से किया जाता है। इसके साथ ही लोकगीत और परंपराओं को भी होटलों के साथ जोड़ा गया है कि यहाँ आगंतुक इनका आनंद ले सकें। इसके साथ ही यह राष्ट्रीय समन्वय को बढ़ावा देता है। सांस्कृतिक पर्यटन का विस्तार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। विभिन्न देशों ने विभिन्न सांस्कृतिक मेलों का आयोजन करके पर्यटकों को आकर्षित करने का प्रयास किया है। उनकी इच्छाओं को उद्दीपित, त्वरित करने का प्रयास करते रहे हैं। आ, इसी तरीके से तीसरा प्रयास जो पर्यटन का प्रकार है उसमें समुद्र या सूर्य पर्यटन को रखा जा सकता है। Sea sand and sun tourism, समुद्र, बालू और सूर्य पर्यटन। बहुत से पर्यटक स्वास्थ्य लाभ तथा समुद्र के आनंद के लिए समुद्र तटों पर आते हैं। कोस्टल जो एरिया है वहाँ आते हैं। ये यहाँ सागर की उत्ताल तरंगों में स्नान करना, तैरना, नाव चलाना, वहाँ के हवा के झोंकों का आनंद लेते हैं। ये बालू के मैदान और सूर्य की धूप से मसाज कराते तथा समुद्री क्रियाओं जैसे मत्स्य उद्योग है, सीप उद्योग, समुद्री जीव जंतुओं के दृश्य आदि को समीप से देखने का लाभ उठाते हैं। तो गोवा का पर्यटन, जो पर्यटन केंद्र है, अपना पर्यटन स्थल, उसको इस तरह के उसमें सरल ढंग से आपके सामने उदाहरण गोवा के पर्यटन का जो समुद्री किनारा दिया जा सकता है। आधुनिक जल क्रीड़ाओं को विभिन्न तरह का इस तरह अंडमान में भी, निकोबार में, महाद्वीप समूह में भी इस तरह का सी टूरिज़्म होता है। यहाँ के पर्यावरण के साथ साथ सह संबंध तथा पर्यावरण वाले ग्रामों में, ग्रामों के ग्रामीणों का आकर्षण पर्यटनों के, पर्यटकों के लिए होता है। अब चौथा प्रकार इच्छा की दृष्टि से इको टूरिज़्म, पर्यावरण पर्यटन को रखा जा सकता है। पर्यावरण का विकास पर्यावरण प्रेमी पर्यटकों के आकर्षण का प्रमुख केंद्र होता है। इसमें पर्यटक को मानव इतिहास के विकास के जानने में बड़ी सुविधा होती है। पर्यावरण के प्रति पर्यटकों की जागरूकता बढ़ती है। इसमें पर्यटक शांत वातावरण में आकर प्रकृति और पर्यावरण का आनंद लेता है। उसका प्रयास होता है कि पर्यावरण को किसी भी प्रकार उसकी क्रिया से क्षति न पहुँचे। इसके द्वारा सामाजिक आर्थिक लाभ की क्रिया स्थानीय जनता को प्राप्त होती है। ये साहस भरे कार्यों के लिए सदा तैयार रहते हैं, जो पर्यावरण के कारण इनके समक्ष चैलेंज के रूप में उपस्थित होता है, जिसे ये स्वीकार करते हैं। ये खराब सड़कें, मौसम की तीव्रता, पर्यावरण की विविधता से घबराते नहीं हैं। पर्वत, जंगल, झरनों का आकर्षण इनके लिए सर्वाधिक होता है। इनमें प्राकृतिक और सांस्कृतिक स्थितियों में समन्वय का प्रयास किया जाता है, जैसे अजंता की चित्रकला और गुफाओं को देखने के लिए पर्यटक को ले जाते हैं। इनसे प्राप्त आय से वहाँ की सफ़ाई तथा विकास की व्यवस्था की जाती है। जो वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म है, वो पर्यावरण इको टूरिज़्म का एक विकसित स्वरूप वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म दिखाई पड़ता है, जिसमें विभिन्न सेंचुरी या राष्ट्रीय जो उद्यान हैं उनमें पर्यटक घूमता है। आपके पास सवाई माधोपुर में जो रणथंभौर टाइगर प्रोजेक्ट है, वहाँ बहुत सारे देशी विदेशी पर्यटक देखने आते हैं। तो एक एक अब इको टूरिज़्म से भिन्न जो बनता जा रहा है वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म, जिसकी सीमाएँ दोनों के बीच के अंतर को अभी बहुत स्पष्ट नहीं किया जा सकता है। तो इको टूरिज़्म और वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म में जो छोटा मोटा अंतर हम आपको समझा सकते हैं वो ये है कि इको टूरिज़्म आमतौर से शॉर्ट टर्म होता है। वाइल्ड लाइफ टूरिज़्म में वहाँ टेंटिंग करके रुकते भी हैं और कई कई दिन उनकी जीवन शैली, जंगली जीव जंतुओं की और पर्यावरण के जो नज़ारे हैं वो देखते हैं, उनमें किस तरह से बदलाव और फिर बहुत सारा जो हम कहें सुपर स्पेशलाइजेशन होता जाता है, जिनमें विभिन्न बर्ड्स और एनिमल्स को लेके अलग अलग डिवीज़न होता है। कोई सिर्फ़ चिड़ियाओं का, विभिन्न प्रकार की चिड़ियाओं का आकर्षण देखता है अपनी इच्छा से, और कुछ लोग टाइगर के आकर्षण में बंधे होते हैं, कुछ विभिन्न फ्लोरा फाउना जिनको हम कहते हैं जंगली पौधे, वनस्पतियों के आकर्षण से जाते हैं। आगे हम आरक्षित पर्यटन विकास, सस्टेनेबल टूरिज्म डेवलपमेंट, जैसा मैं वाइल्ड लाइफ टूरिज्म की बात कर रहा था, तो एक पांचवा प्रकार इच्छा की दृष्टि से आरक्षित पर्यटन विकास जो है सस्टेनेबल टूरिज्म डेवलपमेंट का रूप में दिखाई पड़ रहा है। ये आज के पर्यटन की एक नई विधा के रूप में विकसित हो रहा है। पर्यटक इसकी ओर अधिक आकर्षित होते हैं। इसका अभिप्राय है कि पर्यटन का अपने स्वरूप और दिशा में विकास की ओर इस प्रकार बढ़ना कि प्राकृतिक पर्यावरण का दबाव सामान्य स्तर से नीचे बना रहे। आज का पर्यटक प्राकृतिक पर्यावरण की ओर खिंचता जा रहा है। इस विधा के पर्यटन का कारण है कि पर्यटकों के आवागमन से पर्यावरण प्रदूषित होता जा रहा है। अतः पर्यावरण के मूल रूप को विनाश से बचाने के लिए यह नई विधा अपनाई गई है तथा साथ ही ये विकास की भी दिशा को प्रोत्साहित किया जाता है। पर्यटन का प्रभाव स्थानीय पर्यावरण पर उसमें होने वाले प्रदूषण के आधार पर आकलित किया जा सकता है, जो जल, प्राकृतिक दृश्यों, स्वर, प्राकृतिक एवं कृषि, पशु पक्षियों, ऐतिहासिक स्थलों, स्मारकों, समाज में तनाव, आवागमन और सेवाओं पर होता है। तो इस तरीके से ये जो सस्टेनेबल टूरिज्म की एक कॉन्सेप्ट आ रही है, वो भी एक प्रकार का पर्यटन है। आगे हम अगले पर्या इच्छा की दृष्टि से पर्यावरण के रूप में, प्रकार के रूप में शैक्षिक पर्यटन को, एजुकेशनल टूरिज्म को रखते हैं। प्रायः शैक्षिक संस्थाएँ अपनी संगोष्ठियों, मीटिंग, वार्षिकों, वार्षिक सम्मेलनों आदि के अवसर पर विदेशी छात्रों और विद्वानों को आमंत्रित करते हैं। कभी कभी किसी विशिष्ट ज्ञान तथा प्रवादिकता को सीखने के लिए दूसरे स्थान के विद्यार्थी स्वयं आते हैं या वहाँ के विद्वानों को अपने यहाँ आमंत्रित करते हैं। कभी कभी refresher course, short term course के लिए बाहरी छात्र दूसरे विश्वविद्यालयों में आते रहते हैं। इससे दोनों देशों के ज्ञान का पारंपरिक लाभ छात्र अर्जित करते हैं। तो इस तरीके से शैक्षिक पर्यटन की अवधारणा बहुत बड़ी है, जिसे संक्षेप में मैंने आपके सामने रखा। अब आगे जो पर्यटन का प्रकार आ रहा है, इच्छा की दृष्टि से ही वन्य जंतु पर्यटन, वाइल्ड लाइफ टूरिज्म, जिसकी मैं बातचीत कर चुका हूँ पहले। और कुछ लोग वन्य जीवों के सानिध्य को अधिक पसंद करते हैं। इसका जो एक स्पष्ट उदाहरण है वो टीवी का डिस्कवरी चैनल है। ये पता लगाते रहते हैं कि कहाँ विशेष प्रकार के पशु पाए जाते हैं। आ, वहाँ की यात्रा करते हैं तथा उन पशुओं की जीवन पद्धति का अध्ययन करते हैं। इसके साथ ही कुछ लोग वन्य पशुओं के शिकार का आनंद लेने के लिए इन क्षेत्रों में आते थे। अब शिकार पर प्रतिबंध लगा हुआ है। ऐसे पर्यटन भारत में प्रायः हिमालय के पर्वतीय वनों में ऐतिहासिक काल में होते रहे हैं। कुछ पर्यटक यहाँ की विविधता, सूर तथा जहरीले जानवरों आदि को देखने के लिए आते हैं, जिनको प्रकृति ने इतना सुंदर रूप देकर उन्हें विषगर्भित कर दिया। आठवां प्रकार जो पर्यटन का हम आपको बता सकते हैं, वो प्राकृतिक दृश्य सिनारिया टूरिज्म के रूप में दिखाई पड़ता है। जहाँ भी सुंदर प्राकृतिक दृश्य होता है, वहाँ की यात्रा प्रकृति प्रेमी जनता करती है। स्विट्जरलैंड, भारत में कश्मीर, हिमालय और दक्षिण में ऊटी आदि स्थानों का पर्यटन इसी भावना से किया जाता है। वहाँ ये कुछ दिन ठहर कर पहाड़ों, जंगलों आदि की यात्रा करते और झरनों को देखते, फिर बर्फ़ गिरने का आनंद लेते, वर्षा का आनंद लेते, विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों को देखते, पहाड़ों की ऊंचाइयों पर चढ़ते हुए पर्यटन का आनंद लेते हैं। फूलों की घाटी बड़े बड़े कृत्रिम उद्यान इनके आकर्षण होते हैं। बद्रीनाथ के रास्ते में फूलों की घाटी देखने वाली बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक प्रतिवर्ष वहाँ आते हैं। औली एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है वहाँ पर, चमोली में पड़ता है ये औली। तो बद्रीनाथ के रास्तों में फूलों की घाटी औली में है, जहाँ लोग जाते हैं और बहुत सारी फोटोग्राफी करते हैं। हिमालय की चोटियों की चढ़ाई, बर्फ़ पर स्केटिंग करना, बादलों के नीचे उतरने का आनंद लेना आदि इनकी वहाँ आनंदात्मक क्रियाएँ होती हैं। इसी प्रकार उगते सूरज को देखने लोग कन्याकुमारी आते हैं, जहाँ सूर्योदय के समय सूर्य का रथ सात घोड़ों घोड़ों से खींचता हुआ दिखाई पड़ता है, ऐसा लोग काल्पनिक रूप से मानते हैं। तो हिमाचल प्रदेश जिसे देवभूमि भी कहते हैं, वहाँ प्राकृतिक दृश्य पर्यटन की भरमार है, बहुत अधिक स्थल हैं जिन पर देखा जा सकता है। फिर एक अगला जो टूरिज्म का इच्छा की दृष्टि से प्रकार है, वो एकांत जीवन पर्यटन, सॉलिटरी टूरिज्म। आज के भीड़ भीड़ भरे और शोरगुल वाले वातावरण से जब लोग थक जाते हैं तो एकांत जीवन व्यतीत करने के लिए प्रायः ऐसे स्थानों की यात्रा करते हैं जहाँ न भीड़ हो, न जीवन में बहुत उछल कूद हो। तो वहाँ भी वे एकांत स्थान में रहते, धार्मिक पुस्तकों का अध्ययन करते या धार्मिक व्यक्तियों का प्रवचन सुनते घूमते रहते हैं। पाश्चात्य विश्व के भीड़ भरे तथा चमक दमक और काम के बोझ से लदे युवक इसी से यहाँ चले आते हैं कि कुछ दिन उनको एकांत में शांति मिल सके। इन्हें भारत के शहरों की अपेक्षा ग्राम्यांचल अधिक पसंद होता है। वहाँ के भोजन, लोगों की जीवन शैली, कुटीर उद्योगों, आनंदात्मक क्रियाओं आदि का आनंद लेते होटलों में ग्रामीणों के साथ अतिथि रूप में रहना अधिक पसंद करते हैं। तो एकांत जीवन पर्यटन के बहुत सारे हमारे सामने ऐतिहासिक उदाहरण उपलब्ध हैं कि जब लोग पर्यटन करने एकांत सॉलिटरी टूरिज़्म के लिए गए। अगला जो प्रकार है वो हम रख सकते हैं अल्प सुविधा भोगी पर्यटन, स्मॉल अर्नर्स टूरिज़्म। समाज के सभी लोगों के पास इतना अधिक पैसा नहीं होता है कि वे आनंद की प्राप्ति के लिए लंबी तथा सुखद यात्रा करें। जब कम वेतन भोगी यात्रा पर निकलता है तो सामान्यतः वह परंपरागत रीत से यात्रा का आनंद लेता है। उसकी यात्रा अल्पकालिक, अल्प दूरी तथा अल्प व्यय खर्चे वाली होती है। इस कारण वह पर्यटक ग्रामों में यात्री निवास आदि सस्ते आवासों में ठहरता है और कम खर्च में अपनी इच्छित वस्तुओं का आनंद लेकर लौट आता है। अब अगला टूरिज़्म आप युवा वर्ग, यूथ टूरिज़्म को रख सकते हैं। युवा पीढ़ी प्रायः सभा समितियों में भाग लेने, कुछ दर्शनीय स्थलों को देखने, युवा लोगों से मिलने तथा कुछ सीखने के लिए यात्रा करते हैं। ये सस्ते यात्रा साधनों का प्रयोग करते हैं, साधारण भोजन करते, सस्ते आवासों या रेल के प्लेटफार्म, खुले स्थानों अथवा पार्कों में सोकर रात बिताते, अपनी यात्रा पूरी करते हैं। इनके लिए यूथ हॉस्टल देश के विभिन्न नगरों में पर्यटन विभाग ने स्थापित किए हैं, जहाँ ठहरने में इनसे बहुत कम शुल्क लिया जाता है। साथ साथ बाइकर्स, आपने देखा होगा आजकल चलन है बाइक, बाइकलर्स और साइकिलिंग वाले लोग निकलते हैं टूरिज़्म करने। अपने यहाँ स्थानीय ढंग से अगर मैं इसको परिभाषित करना चाहूँ तो रामदेवरा के यात्री निकलते हैं, वे भी इसी युवा वर्ग टूरिज़्म में रखे जा सकते हैं कि वो साइकिल लेके रामदेवरा तक की यात्रा करते हैं। अब रामदेवरा की यात्रा से जो पर्यटन का आखिरी एक इच्छा की दृष्टि से पर्यटन रखा जा सकता है, धार्मिक पर्यटन, रिलीजियस टूरिज्म। साधु एवं वृद्ध पुरुष स्त्री धार्मिक स्थलों पर विशिष्ट आयोजनों, अवसरों, महत्व की तिथियों तथा वहाँ के महात्म्य के अवसर पर जाकर अपनी इच्छा पूर्ति करते हैं। वहाँ के मंदिरों, मस्जिदों, मज़ारों, दरगाहों तथा धार्मिक पुरुषों के दर्शन प्रवचन में भाग लेने, धार्मिक गोष्ठियों में, धार्मिक मेलों में हिस्सेदारी निभाने के आदि के लिए जाते हैं। कभी बिना किसी आयोजन के भी वहाँ तीर्थाटन के लिए निकल जाते हैं। तो इस दृष्टि से धार्मिक पर्यटन में आप जो अजमेर में बड़ा ख्वाजा साहब का जो मेला लगता है, वहाँ दरगाह है, तो ज़ायरीन बहुत सारे लोग धार्मिक पर्यटन की दृष्टि दुनिया के विभिन्न कोनों कोनों से आते हैं। इसी दृष्टि से अन्य विभिन्न स्थलों को भी हम समझ सकते हैं। पुष्कर उसके पास ही है जो कहते हैं ब्रह्मा जी का एकमात्र स्थान है तो पुष्कर मेला भरता है और पुष्कर मेले में धार्मिक पर्यटन विभिन्न देशों से आते हैं और वे आ, आ, अपने उस पुष्कर के तालाब में स्नान कर अपने को कृतकृत्य समझते हैं। इसी दृष्टि से अन्य स्थानों पर भी धार्मिक पर्यटन लोग करते हैं। अगर राजस्थान के विभिन्न पर्यटन स्थलों की बात की जाए तो मैं समझता हूँ कि एक लंबी सूची रामदेवरा के से लेकर के और बिंडेश्वर मेला तक के आ, मेलों के आयोजन में साथ साथ आप सालासर जी है खाटू श्याम जी जो नाम लेते हैं तो इस तरह से विभिन्न स्थल धार्मिक पर्यटन स्थलों पर धार्मिक पर्यटन के लिए पर्यटक आते हैं। तो पर्यटन के विभिन्न प्रकारों में हमने लगभग एक दर्जन पर्यटन प्रकारों का संक्षिप्त परिचय आपको देने का प्रयास किया और इससे ये भी पता चलता है कि पर्यटन के प्रकारों के मूल में उनके अनेक कारण होते हैं और उन्हीं के अनुसार पर्यटकों तथा पर्यटन का वर्गीकरण किया जा सकता है। बढ़ती रुचि और विकास के बढ़ते चरण के कारण कारण पर्यटन को प्रकारों को सीमाबद्ध नहीं किया जा सकता है। हो सकता है अगले दो चार वर्ष में जब इसी क्लास को हम वापस पढ़ें तो अन्य विभिन्न प्रकार के पर्यटनों की भी चर्चा की जाए। जैसा मैंने कहा कि अभी स्वास्थ्य टूरिज़्म बचा है जो हाँ एक नया टूरिज़्म का प्रकार दिखाई पड़ रहा है जिसकी चर्चा मैंने नहीं की और बहुत सारे ऐसे प्रकार हैं जो आने वाले समय में पर्यटन के विभिन्न प्रकारों में जुड़ते जाएँगे और तब जा कर के हम इनकी चर्चा करेंगे। इस प्रकार ये पर्यटन के विभिन्न प्रकार हैं जिसको आप समझ सकते हैं। धन्यवाद।